दोस्तों technical mk चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं आपके व्हाट्सएप पर जो ये लिखा आता है your personal message are end to end encrypted, और यहाँ पर भी ये लिखा आता है, इसको आप कैसे हटा सकते हैं, कैसे ऑफ कर सकते हैं, क्या इससे आपका व्हाट्सएप हैक तो नहीं हो गया,
आज की इस वीडियो में हम ये सब सीखने वाले
वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो घंटी का आइकन है उसको भी दबाएं, क्योंकि इससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो स्टार्ट। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाएं, साइड में जो बेल आइकन है उसको ऑल प्रेस करें, नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें नाइस वीडियो ज़रूर लिखें।
दोस्तों जैसे ही आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर लिखा आता है your personal message are end to end encrypted. इसका मतलब ये है दोस्तों आपका फ़ोन हैक नहीं हुआ है, आपके जो मैसेज कॉल हैं वो सब End To End Encrypt रहेंगे, यानी कि गुप्त रहेंगे। जैसे ही आप किसी फ्रेंड के पास कॉल करते हैं तो उसी के साथ ही आपकी जो बातचीत है वो शेयर की जाएगी। इसमें जो है व्हाट्सएप आपका डाटा अपने पास नहीं रखेगा। इस तरह का ये मैसेज यहाँ पर दिखाया गया है, जिसके बारे में आप और जानना चाहते हैं End To End Encrypt वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे your chat and call are private. जो भी आप व्हाट्सएप के ज़रिए चैट करते हैं, कॉल करते हैं, वो सभी प्राइवेट रहेगी। उसको ना ही व्हाट्सएप देख सकता, ना ही कोई थर्ड पर्सन देख सकता है। जिसके साथ आप बातचीत कर रहे हैं उसी को आपकी बातचीत शेयर की जाएगी, ऐसा इसमें कहा गया है। नीचे आप देख सकते हैं टेक्स्ट एंड वॉइस मैसेज और audio video call, photo video and documents, location share, status update, ये सभी जानकारी जो है आपकी गुप्त रखी जाएगी। जिसके साथ आप बातचीत करना चाहते हैं बस उसी को शेयर की जाएगी। ये यहाँ पर भी ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसका मतलब भी यही है दोस्तों, आपके जो स्टेटस हैं वो भी End To End Encrypt रहेंगे, मतलब प्राइवेट रहेंगे। जिसको आप दिखाना चाहते हैं उसी को आपके व्हाट्सएप स्टेटस दिखेंगे। इससे दोस्तों आपका व्हाट्सएप हैक नहीं होता है, ये व्हाट्सएप का खुद का फीचर है जो यहाँ पर दिखाया गया है। और इसमें क्लियर बताया गया है कि आपकी जो है चैट किसी थर्ड पर्सन के साथ शेयर नहीं की जाएगी, ऐसा इसमें कहा गया है। बात करते हैं इसको कैसे बंद किया जा सकता है। इसको बंद नहीं किया जा सकता क्योंकि ये व्हाट्सएप का खुद का फीचर है। व्हाट्सएप ने खुद इसको दिखाया है, तो इसको बंद नहीं किया जा सकता, ये ऐसे ही यहाँ पर आता रहेगा और इससे आपका व्हाट्सएप हैक नहीं हुआ, ये बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल देना। अगर आपने ऐसी वीडियो यूट्यूब पर देखी है कि आपका व्हाट्सएप हैक हो गया है, End To End Encrypt को ऑफ कीजिए, तो ये सब फेक है। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई है लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।